सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Balaji Study Adda को और इस बेल आइकन पर क्लिक कीजिए for latest update.
Welcome to Balaji Study Adda.
नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। Bal Vikas या बाल मनोविज्ञान के पिछले वीडियो में हमने विभिन्न प्रकार के संप्रदायों की बात की थी। यदि पिछला वीडियो आपने नहीं देखा है, साइड में आई बटन में लिंक आपको मिल जाएगा, कंप्लीट प्लेलिस्ट वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको मिल जाएगी। आज के वीडियो में हम देखेंगे शैशवावस्था, बाल्यावस्था और किशोरावस्था, जो अलग-अलग अवस्थाएं हमारी, उसके अंतर्गत जो उपनाम हैं जिनसे सबसे ज़्यादा प्रश्न आपके पूछे जाते हैं उनके बारे में। तो सभी के हम उपनाम देखेंगे, जिन भी नामों से उन्हें जाना जाता है। ये वीडियो आपका मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ये मान के चलिए यहाँ से आपका प्रश्न हंड्रेड परसेंट आएगा ही। यदि आपने इन जितने भी पॉइंट है उनको एकदम रट डाला तो कहीं ना कहीं एक ना एक प्रश्न यहाँ से आपका हंड्रेड परसेंट आना ही है। एक से ज़्यादा भी आ सकता है, परंतु मिनिमम यहाँ से एक प्रश्न आएगा ही। तो चलिए शुरू करते हैं शैशवावस्था से। शैशवावस्था की बात करें तो जन्म से पाँच वर्ष अवधि आप जानते ही हैं। नाम की बात करें तो सबसे पहला सीखने का आदर्श काल जो है वो इसे कहते हैं, सीखने का आदर्श काल कहते हैं। दूसरे पॉइंट की बात करें तो भावी जीवन की आधारशिला भी इसी को कहते हैं। जब आप एक शैशवावस्था में एक छोटे स्टेज की बात करते हैं तो भावी जीवन में जो बालक है उसका विकास कैसे होगा, वो कैसा बन के निकल के आएगा, तो उसके आधार पर आप कह सकते हैं भावी जीवन की आधारशिला इसी शैशवावस्था को। तीसरा है जीवन का सबसे महत्वपूर्ण काल, क्योंकि कहीं ना कहीं भविष्य भी निर्धारित करता है, तो उस आधार पर इसे आप याद कर सकते हैं। चौथा है आपका अनुकरण द्वारा सीखने की अवस्था, और अनुकरण द्वारा सीखने की अवस्था ही इसमें आपकी सबसे मेन जो गुण के अंतर्गत भी आती है। जो बच्चा है वो देखकर नकल कर कर सीखता है, वही जो है हम अनुकरण द्वारा सीखने की अवस्था में देखते हैं। अगला है आपका तीव्रता से शारीरिक विकास की अवस्था। विकास की दृष्टि से देखें तो उसमें भी काफ़ी तीव्रता पाई जाती है। एक जन्म से पहले की अवस्था से भी देखें तो तीव्रता जो शारीरिक दृष्टि से होती है उसमें काफ़ी होती है। अगला है क्षणिक संवेग की अवस्था। क्षणिक संवेग की अवस्था भी जो है, यानी कि विभिन्न प्रकार के जो संवेग हैं वो भी जो है इसमें आपको स्पष्ट रूप से झलकते हैं। अगला सातवां पॉइंट है समुचित सांवेगिक विकास की दृष्टि से स्वर्णिम काल। सांवेगिक विकास भी जो है उसकी दृष्टि से इसे स्वर्णिम काल कहा जाता है। तो यहाँ पर जितने भी आपने ये सात नाम देखे, ये सभी शैशवावस्था के उपनाम है। आपसे प्रश्न यहाँ पर कैसे पूछा जा सकता है? आपसे पूछा जा सकता है कि सीखने का आदर्श काल जो है वो किस अवस्था को कहा जाता है।
शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, इस टाइप से आपको ऑप्शन में देखने को मिल सकते हैं। इसी प्रकार अनुकरण द्वारा सीखने की अवस्था किसे कहा जाता है, डायरेक्ट आपसे यहाँ पर प्रश्न पूछे जाते हैं। या तीव्रता से शारीरिक विकास की अवस्था किसे कहा जाता है, या क्षणिक संवेग की अवस्था किसे कहा जाता है। तो मैं रिकमेंड करूँगा आप ये जितने भी पॉइंट यहाँ पर देख रहे हैं इनको जो है वो एकदम याद कर लीजिए। तो ये तो बात हो गई शैशवावस्था की। अब बात करते हैं हम बाल्यावस्था की। बाल्यावस्था की समयावधि की बात करें तो 6 से 12 वर्ष होती है, जैसे कि आप जानते हैं। उपनाम की बात करें तो पहला इसका स्थूल संक्रियात्मक अवस्था, स्थूल संक्रियात्मक अवस्था के नाम से भी इसे जाना जाता है। अगला पॉइंट है आपका अनोखा काल। अनोखा काल की भी संज्ञा जो है इसे दी गई है। इसे पहले हमने एक वीडियो में सभी डेफिनेशन की बात की थी, शैशवावस्था, बाल्यावस्था और किशोरावस्था की। उसको यदि आपने नहीं देखा उसको ज़रूर देखिए, एक ना एक डेफिनेशन वहाँ से भी 100% आपकी आएगी ही। तो वहाँ पर हमने अनोखा काल किसने कहा है या जो कठिन काल है वो किसने कहा है, ये सारी चीज़ें मैंने वहाँ पर बताई भी थी। अगला है निर्माण काल। निर्माण काल की संज्ञा भी बाल्यावस्था को दी जाती है। भावी जीवन की सफलता और असफलता की नींव का काल आप इस निर्माण काल को समझ सकते हैं। अगला पॉइंट है प्रारंभिक विद्यालय की आयु भी यही होती है, जैसे कि आप जानते भी हैं। वैचारिक क्रिया अवस्था भी कहलाती है। इसके साथ साथ टोली, दल, समूह की आयु के नाम से भी इसे जाना जाता है। ध्यान रखिएगा, यहाँ से UPTET में आपका प्रश्न पूछा भी जा चुका है। अगला है मिथ्या परिपक्वता का काल भी इसे कहा जाता है। खेल की आयु भी जो है वो इसे कहा जाता है। उसके साथ साथ प्रतिद्वंदात्मक समाजीकरण का काल भी इसे कहा जाता है। इसके साथ साथ मूर्त चिंतन की अवस्था भी इसे कहा जाता है। मूर्त चिंतन में हम उस चीज़ों का चिंतन करते हैं जो कि हमारे समक्ष होती है, और अमूर्त चिंतन में हम उन चीज़ों का चिंतन करते हैं जो हमारे समक्ष नहीं भी होती, फिर भी हम उसके बारे में सोच रहे होते हैं। जीन पियाजे के जो संज्ञानात्मक सिद्धांत उन्होंने दिए थे, चार जो अलग-अलग पार्ट थे उसके, वहाँ पर ये चीज़ उन्होंने बताई भी थी। तो मूर्त चिंतन की अवस्था किस अवस्था को कहा जाता है, ये रीट यानी कि आर TET यानी कि राजस्थान TET सन 2011 में जो है वो पूछा भी गया था। अगला है कल्पना शक्ति एवं अमूर्त चिंतन के प्रारंभ का काल भी जो है वो इसे कहा जाता है। कल्पना शक्ति और अमूर्त चिंतन, इसके प्रारंभ की बात यहाँ पर की जा रही है। ये नहीं यहाँ पर कहा जा रहा है कि अमूर्त चिंतन जो है उस बालक में आ जाता है। केवल और केवल यदि प्रारंभ वर्ड लगा है तभी आपको टिक करना है। तो शब्दों पर विशेष ध्यान दीजिएगा। इसके अलावा आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ और प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि हम ऐसे ही और इम्पॉर्टेंट से इम्पॉर्टेंट वीडियो आपको जो है वो प्रोवाइड कराते रहें। आपके लाइक से हमें एक मोटिवेशन मिलता है कि हम और अच्छे से अच्छा कंटेंट आपको प्रोवाइड करा सकें।
बात करते हैं चलिए अगले की। अगला है आपका जो बाल्यावस्था है वो तीव्र शारीरिक क्रियाशीलता अभिवृद्धि का काल है। शारीरिक विकास की दृष्टि से हमने शैशवावस्था में भी जो है ये चीज़ देखी थी, परंतु यहाँ पर तीव्र शारीरिक क्रियाशीलता अभिवृद्धि की बात की गई है। अगला पॉइंट है आपका तेरह कि बाल्यावस्था में सामाजिकता विकसित होती है, यानी कि सामाजिकता का गुण जो है वो स्टार्ट होने लगता है या विकसित होने लगता है। और सामाजिकता के गुण की बात की जा रही है, यानी कि आ जाता है, वो हम इसके आगे देखेंगे। तो यहाँ पर जो पॉइंट लिखे हैं उन पर विशेष ध्यान दीजिएगा। और लास्ट है हमारा नए कौशलों एवं क्षमताओं के विकास की वृद्धि में भी जो है ये स्वर्णिम काल है। एक तो नए कौशल और उसके साथ साथ क्षमताओं के विकास की वृद्धि में भी ये जो बाल्यावस्था है वो स्वर्णिम काल है। तो बाल्यावस्था के टोटल चौदह उपनाम थे या चौदह जो उपनाम है उनसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, सभी की बात हमने कर ली। बात करते हैं अगले और लास्ट हमारा किशोरावस्था, तेरह से अट्ठारह वर्ष इसकी अवधि है और सबसे ज़्यादा इसमें उपनाम हम देखेंगे। तो सबसे पहला है आपका अमूर्त चिंतन की अवस्था। इससे पहले हमने बाल्यावस्था में देखा तो अमूर्त चिंतन जो है बच्चे में स्टार्ट होता है, वो अवस्था नहीं कहलाती। यदि आपसे डायरेक्ट अमूर्त चिंतन की अवस्था पूछी जाए तो आपका किशोरावस्था ही होगा, परंतु प्रारंभ पूछा जाए तब आप वहाँ पर बाल्यावस्था के बारे में सोचेंगे। इसीलिए यहाँ पर उत्तर बाल्यावस्था या पूर्व किशोरावस्था इस टाइप के वर्ड जो है वो हेल्प करते हैं। अगला है आपका दल भक्ति की अवस्था भी जो है वो किशोरावस्था को कहा जाता है। अगला है जीवन का सबसे कठिन काल जो है वो भी इसी किशोरावस्था को कहा जाता है। और डेफिनेशन वाले वीडियो में हमने आपको बताया भी था कि किलपैट्रिक जो है इन्होंने ये कहा था। वहाँ पर हमने ट्रिक से भी इसे याद करने की बताई थी कैसे आप जो है वो इसे याद कर सकते हैं। अगला है अटपटी व उलझन की अवस्था भी जो है वो इसी किशोरावस्था को कहा जाता है। समस्याओं की अवस्था भी जो है वो कहा जाता है। द्रुत और तीव्र विकास की अवस्था भी कहा जाता है। स्वर्ण काल अंतिम अवस्था जो कि बालक को परिपक्वता की ओर ले जाता है, तो स्वर्ण काल भी जो है वो इसे कहा जाता है। अगला है बसंत ऋतु जो है उसकी अवस्था भी कहा जाता है, या बसंत ऋतु भी डायरेक्ट आप कह सकते हैं, आपसे डायरेक्ट पूछा जा सकता है बसंत ऋतु किस अवस्था को कहा जाता है। सामाजिक स्वीकृति की अवस्था भी जो है वो इसे कहा जाता है। व्यक्तिगत एवं घनिष्ठ मित्रता जो है उसकी अवस्था भी इसे कहा जाता है। और जैसे कि एक किशोरा अवस्था के बालक का आप अवलोकन करेंगे, उसे देखेंगे तो ये सारी चीज़ें आपको स्पष्ट रूप से दिखाई भी देंगी।
इन चीज़ों को कभी-कभी आप रट के ना आप क्या करिए कि आसपास जो है उस चीज़ को अनुभव करिए। आप यदि आप इन्हें रटेंगे तो आप भूल जाएंगे, परंतु आप इन जो बिंदु हैं इनको अनुभव करेंगे, चाहे वो अपने ऊपर चाहे वो आसपास के वातावरण में, तो आपको चीज़ें याद हो जाएंगी। कहने का मतलब मेरा यह है, जैसे कि आप स्वयं सोचिए कि जब मैं किशोरावस्था में था या किशोरावस्था में हूँ तो कहीं ना कहीं मेरे अंदर घनिष्ठ मित्रता की अवस्था या घनिष्ठ मित्रता बनाने की अवस्था या घनिष्ठ मित्रता बनाने का गुण, ये सारी चीज़ें थीं। तो इस टाइप से आप जो है इसे याद रख सकते हैं। प्रबल दबाव व तनाव की अवस्था कैसे याद रख सकते हैं, जैसे कि कहीं ना कहीं आप देखते हैं कैसा रिजल्ट आएगा। इस टाइम जो किशोरावस्था में कहीं ना कहीं पढ़ाई से ही रिलेटेड होता है, तो कहीं ना कहीं एक टेंशन बनी रहती है और उसके साथ साथ अन्य भी चीज़ों की काफ़ी टेंशन बनी रहती है, तो आप इस टाइप से जोड़ के याद रख सकते हैं। अगली है हमारी बारहवीं संवेगात्मक परिवर्तन की अवस्था। संवेगात्मक परिवर्तन की अवस्था भी जो है वो इसे कहा जाता है। अगला है हमारा पॉइंट तेरह नंबर, आत्मसम्मान और आत्मस्वीकृति की अवस्था भी इसे कहा जाता है। अगला है तार्किक चिंतन की अवस्था भी इसे कहा जाता है। डायरेक्ट आपसे मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया, जितने भी आप पॉइंट देख रहे हैं डायरेक्ट इनसे प्रश्न पूछे जाते हैं कि तार्किक चिंतन की अवस्था किसे कहा जाता है, तो आप कहेंगे किशोरा अवस्था को। इसीलिए मैंने आपसे कहा है कि इनको एकदम जो है वो रट डालिए, आपका हंड्रेड परसेंट यहाँ से एक प्रश्न आना ही है। अगला पॉइंट है संघर्ष और तूफान की अवस्था। ये आप जानते भी हैं, स्टेनले हॉल ने इसे कहा था किशोरा अवस्था को, संघर्ष और तूफान की अवस्था। अगला है उथल पुथल की अवस्था भी जो है इसी को कहा जाता है। संक्रमण काल की अवस्था या संक्रांति काल भी जो है वो इसी को कहा जाता है, यानी कि किशोरा अवस्था को। अगला है टीन एज की संज्ञा भी इसी को दी जाती है। थर्टीन तथा एटीन के मध्य की अवस्था होने के कारण ही जो है वो इसे टीन एज की संज्ञा दी जाती है। अगला है सुनहरी अवस्था भी जो है वो इसी को कहा जाता है। ये आपका अदर स्टेट में पूछा जा चुका है प्रश्न, काफ़ी इम्पोर्टेंट यहाँ पर सारे पॉइंट है तो ध्यान रखिएगा। सुनहरी अवस्था भी कहा जाता है और क्यों कहा जाता है, क्योंकि सभी अवस्थाओं से अधिक आनंदमयी एवं उपलब्धियों को अर्जित करने वाली ये अवस्था है। और लास्ट है आपकी एज ऑफ ब्यूटी। आप देखते हैं कहीं ना कहीं इस अवस्था में सजने संवरने का गुण आपको काफ़ी देखने को मिलता है, उस आधार पर एज ऑफ ब्यूटी भी जो है वो इसे कहा जाता है। तो इसी के साथ सभी हमारे उपनाम समाप्त होते हैं। आपसे केवल केवल इतनी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ताकि मैं ऐसे ही आपको और मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो वीडियो हैं आपके एग्ज़ाम के पर्पज़ से वो जो है वो प्रोवाइड करा सकूँ। इसके अलावा आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन भी मिलता है कि हम जो मेहनत कर रहे हैं वो जो है वो बेकार नहीं जा रही है। तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और इसके अलावा नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, thank you for watching.